नमस्ते साथियों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे समारोह की जो व्यक्ति की मृत्यु के उपरांत तीन दिन बाद मनाया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही समझा आपने। शोक सभा, श्रद्धांजलि सभा, उठावना, इन नामों से हम जानते हैं। अलग अलग समाज में अलग अलग नाम इसके और हो सकते हैं, मगर मुख्य रूप से ये तीन नाम प्रचलन में है। तो ये समारोह क्यों मनाया जाता है? ये बात आज मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मुझे ये किसी भी रूप में न तो श्रद्धांजलि सभा लगती है, न शोक सभा लगती है, न उठावना लगता है। ये केवल महज एक शक्ति प्रदर्शन बनकर रह गया है और ये बिल्कुल ही विकृत रूप में अब ये समारोह मनाया जाता है। हमारे यहाँ भारतीय परंपरा में तीन संस्कार मुख्य रूप से माने गए हैं, जिनमें जन्म, मरण और परण, ये तीन समारोह मनाते हैं। उसी कड़ी में ये एक समारोह है। अब ये उठावने की परंपरा आखिर पड़ी क्यों, कभी इस पे गौर किया आपने? जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, और हो सकता है मैं सही हूँ और आप भी मेरे विचारों से सहमत हो, उठावने की परंपरा यूँ पड़ी कि पहले न तो सा यातायात के साधन थे, न चिकित्सा सुविधाएं थी, न इतने बड़े समाज थे, न इतने बड़े गांव थे, न इतने बड़े शहर थे। चार महानगर पहले भी हुआ करते थे, वो आज भी हैं, मगर कुल मिला के छोटा छोटा समाज होता था। और चूँकि चिकित्सा के साधन भी नहीं थे, इसलिए बीमार व्यक्ति की जो सेवा है वो घर पे ही की जाती थी। डॉक्टर, हकीम, वैद्य, ये लोग इलाज किया करते थे और घर पर ही आकर मरीज़ को देख कर जाते थे और मरीज़ की स्थिति के अनुसार उसकी दवाओं में बदलाव करते रहते थे, दवा देते रहते थे। आज की तरह नहीं थे। अब तो आप भूल जाइए कि डॉक्टर घर पे आए, बहुत मुश्किल है। तो परिवारजनों का व्यक्ति विशेष यानी जो बीमार होता था और जो स्वर्ग सुधार जाता था उसके प्रति एक विशेष लगाव हो जाता था और उसके चले जाने पर उसको न बचा पाने की स्थिति में परिवारजनों को एक वज्रपात जिसे कहते हैं, आघात, आजकल तो केवल पत्रावलियों में रह गया है, वज्रपात को सहन करने की क्षमता प्रदान करें, आघात को सहने की प्रदान करें क्षमता, ये सब हकीकत में आज होता है, मुझे नहीं मालूम कितना होता है, मगर तब होता था। तो जब परिवार के लोग बहुत अधिक व्यथित होते थे तो उन्हें समझ नहीं पड़ता था कि अब क्या करें, उन्हें कोई राह नज़र नहीं आती थी। तो पंच लोग समाज के आगे आते थे, वहाँ के जो गांव के मुखिया होते थे वो लोग आगे आते थे, तो वो सारे क्रियाक्रम वगैरह सब वही कर करवा के जाते थे।
और उसके हमारे परंपरा है, पहले दो तीन दिनों में कुछ ज़्यादा व्यवस्थाएं रहती है मृतक के प्रति क्रियाक्रम करने की। जब उन व्यवस्थाओं से मुक्ति मिलती थी तो गांव के लोग आते थे परिवार में और कहते थे कि अब हमें काम धंधे लगना चाहिए, आप लोगों को काम संभालना चाहिए और चलो उठो मंदिर चलते हैं। और जब वो मंदिर जाकर, तो थोड़ा मंदिर के पीछे भाव क्या था, थोड़ा एक मानसिक रूप से बदलाव हो जाए, इसलिए मंदिर जाते थे। और वैसे भी हमारा भगवान में बहुत अटूट विश्वास है भारतीय परंपरा में, तो मंदिर जाने के बाद वस्तुतः कुछ परिवर्तन दिमाग में होता है। और जब मंदिर से लौट रहे होते थे तो गांव के लोग ही उस परिवार के मुखिया को अपने प्रतिष्ठान पे ले जाते थे कि जाओ दुकान खोलो और अब अपने को नित्य क्रियाक्रम में लगो, अपनी परिवार को जो पीछे बचे हैं उन लोगों को संभालने की प्रक्रिया में लगो, काम धंधे लगो, कमाई करो, अब उनकी भी सुध लो जो पीछे बचे हैं, जो जाने वाला है वो तो गया। तो ये इस तरह उठाने की परंपरा पड़ी है। मगर आज आज सारी व्यवस्थाएं परिवारजन खुद करते हैं, कहीं समाज का, पंचों का किसी तरह का कोई रोल नहीं है। पंचों का रोल नहीं है, इसके पीछे कारण भी है कि शायद घर वाले भी पसंद नहीं करते हैं कि पंचों का कोई रोल हो, वो खुद ही अपने आप को इतना सक्षम समझते हैं कि चलो सब काम हम कर लेंगे। तो एक जश्न के रूप में ये होने लग गया। अब तो इवेंट मैनेजमेंट के रूप में इवेंट वाले को मैनेजमेंट दिया जाता है बाकायदा इस समारोह को आयोजित करने के लिए। सजावट की जाती है, पर्दे लगाए जाते हैं, तस्वीर लगाई जाती है, उन पर फूलों की माला सजाई जाती है। ये एक इवेंट हो गया। अब इसमें एक विशेष विकृति और आती जा रही है इस समारोह में कि जो लोग आए हैं शोक व्यक्त करने के लिए अपना समय देकर, उनको गौण बना दिया गया है। और मुख्य कौन होता है? वो पत्र, जो व्यक्ति आया ही नहीं है उसके पत्र पढ़कर सुनाए जाते हैं। अरे यार, ये जो पत्र आपको मिला है ये आपके और उस व्यक्ति के बीच का मामला है, उन लोगों को सुनाने से क्या मतलब है? तो ये केवल एक भोंडा और भोंडा प्रदर्शन है, इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। पहले तो साहब धीरे धीरे सुधार हो रहा है, पहले तो जितने पत्र आते थे सबको पढ़ पढ़ के सुनाए जाते थे। आपको एक विशेष बात बताऊं, जो लोग पत्र भेजते हैं ना, जिनके नाम से पत्र आता है, उनको खुद को ही मालूम नहीं होता है कि उनको उन्होंने किसी को कोई पत्र भेजा है। बस उनको आप पीए को कहा होता है तो ये, ये so and so typed message होते हैं, नाम भर देना, दस्तखत के पेपर पड़े रहते हैं और वो पत्र लेके वो आदमी चला जाता है। यानी कि जिस व्यक्ति ने पत्र भेजा है उसको खुद को ही नहीं मालूम कि कोई ऐसी घटना भी घटी है। तो ऐसे पत्रों को पत्र वाचन करने से क्या लाभ है? और सवाल तो है कैसा भी पत्र हो, उस पत्र का वाचन करने का मतलब क्या है? ये विशुद्ध रूप से उस व्यक्ति और परिवार के बीच एक संबंध है और वो अपनी अनुपस्थिति के लिए क्षमा चाहते हुए ये पत्र लिखता है।
तो इस पत्र को वहाँ सुनाने का क्या औचित्य है? मेरे को तो आज तक समझ में नहीं आया। यदि आपको ये औचित्य समझ में आया हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट लिखें और यदि कमेंट बॉक्स चालू नहीं हो तो व्हाट्सएप पर अपनी प्रतिक्रिया भेजें। मेरा नंबर है eight nine four nine one three one three six zero. आपकी प्रतिक्रिया से मुझे इसी तरह के और वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलेगी। अगला वीडियो मेरा आने वाला है वो है कड़ाग्रास पे, क्योंकि कड़ाग्रास की भी एक, कड़ाग्रास समझ गए ना आप, ये भी मृत्यु से संबंधित है, इसकी भी एक विकृति होती जा रही है। तो इस पे भी मैं अपने विचार व्यक्त करूंगा और चाहूँगा कि आप भी अपनी प्रतिक्रिया दें। तब तक के लिए।